नोट बंदी के मोधी सरकार के फैसले के बाद दिल्ली उनिवर्सिटी के लक्ष्मी भाई कॉलेज में स्टुडेंट्स को स्मार्ट आई कार्ड इशू किया गया है जो कॉलेज केमपस के अंदर होने वाले सभी खर्चों के लिए मानने होगा बैंक ओफ इंडिया और कॉलेज प्रसाशन के सहयोग से यह अनुठा प्रयोग सबसे पहले लक्ष्मी भाई कॉलेज में ही किया गया है इस कॉलेज की छात्राएं अपने स्मार्ट आई कार्ड को ATM की तरह यूज कर रही है इस स्मार्ट आई कार्ड के जरिये वो अपने कॉलेज में होने वाले सभी खर्चों जैसे की फीस, लाइबरेवी और कैंतिन तक का भुकतान अपने स्मार्ट आई कार्ड के जरिये कर रह की कोशिश की, RFID कार अज कल रेडियो फ्रिक्वेंसी आइंटिफिकेशन बहुत कॉमन हो चुका है विकिन हमारे स्मार्ट कार्ड की विशेष्टा ये है कि इस कार्ड को रिचार्ज कराया सकता है जैसे आप आप 802 रख मेट्रो कार्ड रिचार्ज कराते हैं और जितना भी अमाउंट आप बिलाना चाहें इसमें आप 50 रूपीस से करना चाहें या पन्रीड से करना चाहें तो आप अपनी सुविधा से करा सकते हैं savoirS और इस प्राड के थुद्व आप fees payment भी बच्चे कर सकते हैं लाइबरेडी fine का payment भी कर सकते हैं और सबसे जादा जो day to day इनको convenience मिलेगी वो canteen payment में मिलेगी canteen और photocopy के लिए इसकी facilities यह है that now we don't have to carry our eye cards जो कि जिनके पास कोई handle नहीं था we can just hang it in a like next and हमार को बारी बाई शो करने की जरूरत नहीं पर दी वालेट से निकालना कुछ करना तो and also हमें carry नहीं करना पड़ता cash हम अपने जो college के अंदर जित्ती भी payments हैं हम इसके through कर सकते हैं और जित्ती भी transactions है वो easy हो गई हमारे लिए online unlimited recharge सुधा के चलते जहां एक तरफ छात्राएं अपने smart eye card को लेकर उत्साहित नजर आती हैं वहीं अब इनके parents भी smart eye card के चलते इनके खर्चों का ब्योरा पासकेंगे लक्षमी बाई college दिल्ली उन्वरसिटी का पहला college बन गया है जिसमें students अपने सभी payments smart eye card के जरिये कर सकेंगे इस card के जरिये चुकि हमारे पस back end में soft copy available है उनके सारे data की इससे हम बच्चों को time to time बच्चों के घर पे भी message भेज़े जा सकते हैं जैसे attendance short हो रही है या उनको remind करना है किसी test के लिए क्योंकि बच्चे आजकल थोड़ा कहीं कहीं careless भी हो जाते हैं हमारे पस यह भी complaints आती हैं कई बार parents की कि बच्चे college तो उनकी जानकारी में रोज आ रहे हैं लेकिन actual में बच्चे college नहीं आ रहे होते हैं तो यह उनकी private space और democratic views और उनके rights की बात आ जाती है but ultimately parents अभी भी responsible responsibility तो है ही उनके एक तरफ जहां students के लिए इस smart card का रख रखाव आसान है वहीं अब उनका पैसा भी इसमें सुरक्षित रह सकेगा आने वाले समय में college campus के बाहर की सुविधाओं में भी students इस card को use कर पाएंगे किसी कारण से smart i card के गुम हो जाने पर तुरंत नया card issue करवाया जा सकता है अब दिल्ली university के बाकी college भी जल्दी इस technology को अपनाते हुए नजर आएं तो कोई आश्चर्ज की बात नहीं होगी दिल्ली दरपर ब्यूरो रिपोर्ट